पापी से पापी व्यक्ति भागव सुनके तर जाता है उसका उदाहरण देखी एक गाउँ छा गाउँ का नाम छा उत्तमपुर तुंग भद्रान नदी के किनारी गाउँ छा तुंग भद्रान तटे पूर्वं भूत बत्त नमुत्यमं यत्रवर्णा स्वधर्मेणा वहां पर सारे धर्म के लोग रहते थे वहां पर एक आत्मदेवा पुरीत असमिन सर्ववेद विशारदा सारे वेदों के ज्यानी चारों वेदों के ज्यानी श्री आत्मदेव जी महराज रहा करते थे एक पंडिजी थे जिनका नाम था आत्मदेव जो अपनी आत्मा में प्रमा धुंदली आजमदेवजी के जीवन में सब कुछ था पुत्र नहीं था क्या नहीं था मेरी माँ पुत्र जीवन में सब कुछ क्यों ना हो फिर भी कोई न कोई कमी तो रहे ही जाती है अच्छा बताओ बेटा होना जीवन में जरूरी है या नहीं उत्तर दो मैया और भाईया सब लोग प्रश्ण का उत्तर देंगे जीवन में किसका होना आवश्चक है बेटे का, बेटी का या भगवद भक्ती का जीवन में किसका होना अति आवश्चक है बेटा, बेटी या भक्ती जोर से और जोर से भक्ती तो बेटा होना जरूरी है अरे ग्रहस्थी के बेटा हो जाए तो अच्छी बात जाए भगवान कर सबके हो जाए बेटी हो जाए तो अच्छी बात है भगवान कर सबके हो जाए लेकन एक वाद बताओ बेटा बेटी तो लगभग सब के हो ही जाता है क्या भगती सब के हो पाती है बोलो हो पाती है इसलिए बेटा और बेटी से स्रेश्ठ यदी कुछ है तो भगवान की भगती है इसलिए भगवान की भगती जिनके जीवन में है वो बड़े भाग गिशाली है ये मानव का शरीर क्यों मिला है आप लोगों को चलो एक छोटा सा सवाल मैं सबसे पूछूंगा आप सब बुद्धी जीवी हैं पढ़े लिखे हैं उत्तर देंगे मुझे विश्वास बताओ सिंपल सवाल है हमारे बहुत कठिन सवाल हम पूछते नहीं प्रश्ण ये है आप लोगों से कि आप लोगों ने विवाह क्यों किया ये प्रश्ण प्रश्ण फिर से हम दोहराएंगे और एक एक से पूछेंगे मैया ओ मेरी पंचाइती मैया देखो यहां आगे से पीछे गई पंचाइत करने पीली मैया ओ पीली मैया बैठी रहने दो चुपचाप सुनो ध्यान से सुनो चलो बताओ आप लोगों का विवाह हो गया है किस किस का हो गया हाँ तो ठालो चलो बताओ आपका विवाह हो गया चसुमा बाले भहिया बताओ आपने विवाह क्यों किया उत्तर दो उत्तर दो कर लिया पता नहीं क्यों किया हो गया इसलिए नतीजा सही निकल के नहीं आता क्योंकि उद्देश ही पता नहीं है आप यदि लंदन जा रहे हैं दिल्ली जा रहे हैं तो आप उद्देश से जाएंगे न हम इस काम से जा रहे हैं अब जा रहे हैं पता नहीं किसलिए जा रहे हैं ये तो कोई बात नहीं होती आपने विवाह किया है तो कोई तो देश होगा आप लोगों का तब तो किया है वरना क्यों करते आप विवाह चलो फड़ा फड़ उत्तर दो और ये प्रशन घर में जाके फिर पूछना अपने आप से कि हमने विवाह क्यों किया आज इस पर चर्चा कर लेंगे जरासी देर मैया आपने विवाह क्यों किया किया है ना क्यों किया ये दादा जी बताएंगे उमर में आप लोगों से ज़्यादा समझदार हैं आप नहीं बता पा रहे हैं उनका ज़्यादा समय हो गया विवाह ग्रहस्थ में तो बताएंगे बताईए आपने विवाह क्यों किया चस्मा वाले दादाजी बताएंगे सबसे पहले तीन बैठे हैं ब्रह्मा विश्णु महेश सबसे पहले बताईए आपने विवाह क्यों किया अब सेकेंड नमबर के बताएंगे चलो आप भी बताई उपर बैठें जस्मा लगाए भाईया सफेद कुर्ता बताई आपने विवाह क्यों किया संतान के लिए संतान उत्पत्ती के लिए विवाह किया संतान उत्पत्ती के लिए विवाह पुत्ता बिली तो विवाह भी नहीं करते उनके तो होते हैं अब सोचिए कि आप सबने विवाह कर लिया जितने यहां बैठे हैं लगभग कोई साइद अभी बाकी हो विवाह सबने कर लिया पर पता किसी को नहीं है कि हमने विवाह क्यों किया आज आप लोगों की अज्या हो तो मैं बता दू कौन कौन सुनना चाहेगा सब चलो अब विवाह करने के 25 साल वाद यह सुन रहे हो क्यों किया चलो फिर भी सुनाते हैं आपको देखो कुछ लोगों का यह मानना होता है कि महराज हम विवाह अपने वन्स को आगे बढ़ाने के लिए हमने विवाह किया संतानुत्पत्ति के लिए तो देखो विवाह के बाद तो संतानुत्पन्य होगी ही वो जाएगी कहा है उद्देश संतान उत्पन्य करना था ही नहीं फिर विवाह का उद्देश यह क्या था अच्छा चलो इसे मैं और अच्छे से समझाओं ताकि आपके जीवन में सदा के लिए समझ में आ जाए आप जितने मेरे भाई लोग बैठे हैं आप बताओ आपकी पतनी जब आपका विवाह नहीं हुआ था तब से लेकर आज तक जब आपका विवाह हो गया है तो आपकी पतनी ने आपकी कहां-कहां सहायता की कहां-कहां सहायता की पहला बिवाह क्यों किया जाता है पहला कारण बहुत सारे कारण हैं मैं एक-एक से बताऊंगा बिवाह करने का पहला कारण कि जब बिवाह नहीं होता तो चाहे इस्त्री हो चाहे पुरुष लड़का हो या लड़की उनका मन जादा चंचल होता है विवाह के पहले फिर क्या होता है यदि आप संत नहीं है यदि आप आध्यात्म से नहीं जुड़े और यदि आपकी साधी नहीं हो रही है तो आप ये देखेंगे के अधिकांस इस्त्री हो लड़की हो या लड़का हो यदि आपने समय पर विवाह नहीं किया तो वो यदि आध्यात्म का ज्यान नहीं है भीतर तो व्यवचारी हो जाते हैं मतलब आप किसी का विवाह ना करो तो व्यवचारी होने की संभावनाएं जादा हैं हाँ या ना इसलिए आपका मन पहले जादा चंचल था फिर पत्नी आई फिर आपका विवाह हुआ और जब विवाह हुआ तो आपका मन पहले सत्रह जगह जाता था जब विवाह हुआ तो आपका मन सबसे हटा और एक पत्नी में केंद्रित हो गया मतलब आपकी पतनी आपके मन को काबू में करने के लिए मन को वश में करने के लिए सबसे बड़ी सहयोगी हमारी पतनी है जो हमारे मन को कंट्रोल करने में हमारी सहयोगी है सहायता करती है और यही स्थिती स्त्रियों के साथ है कि आपका पती आपके मन को कंट्रोल करने में सबसे बड़ा सहयोगी है पहला कारण तो हमारी पतनी और हमारा पती हमारे मन को कंट्रोल करने में सहयोगी है पहले मन सत्रा जगह भड़कता था फिर सबसे हटके एक जगह लगा ये बास सही है या गलत है सही है तो मन एक पतनी में लग गया अब आप पतनी अब ग्रहस्थी में हैं आप तो अब ग्रहस्थ में रहकर आपने संसार का सुख लिया और लेकर देखा कि कितना सुख है अब उद्देश ये है कि अब धीरे धीरे इन संसार के सुखों से मन हटाओ और भगवान के चरणों में मन लगाओ संसार का सुख नहीं देखोगे न तो मन बार बार जाएगा कैसा होता है संसार का सुख कैसा होता तो भहिया लोगों ने शादी कराई हमारे बाप दादों ने बुजरगों ने नियम बनाया विवाह करो शादी कर लो देख लो संसार का सुख क्या है और देख कर पता लगाओ कि बहुत ज़्यादा सुख नहीं है केवल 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 लगता है कि सुख है मिलता विलता कुछ नहीं छानिक सुख है इस खणिक सुख में सारी जिंदगी लोग बरवाद कर देते हैं इसलिए इन भोगों से मन को हटाओ और भगवान में मन लगाओ तो पत्नी जो है वो सहयोगी है कि पत्नी में पहले आप मन लगाके फिर मन बापिस ला करके और भगवान के स्रीचरण में लगादो तो पत्नी सहयोगी हुई भगवान की भक्ती में ये दूसरा कारण तीसरा कारण यदि आपका विवाह न हो तो हमारे भारत में जो यग होते हैं हमारे वेद जो यग करने का नियम बताते हैं विधान बताते हैं यदि विवाह आपका नहीं हुआ और आप यदि संत नहीं है तो फिर आपको यग में बैठने की अनुमती नहीं होगी यहां तक कि भगवान राम जब भगवान राम की पत्नी माता सीता वनवास गई और राम जी ने यग किया तो गुरु वसिष्ठ जी ने मना कर दिया कि राम आप यग में नहीं बैठ सकते क्योंकि आपकी पत्नी आप ग्रहस्त हैं पर आपकी पत्नी सास नहीं या तो पत्नी को लाओ और पत्नी आप लानी सकते तो आप इस यग के अधिकारी नहीं है तब भगवान राम ने पूछा क्या करें तब बोले सौने की सीता बनाओ तब सौने की सीता बनाई गई और सौने की सीता को बगल में विठाया गया और तब राम जी ने यग्द किया था मतलब आपकी पतनी ना हो तो आप यग्द के अधिकारी नहीं है तो विवाह इसलिए किया जाता था कि हम यग्द का अधिकार प्राप्त कर सकें क्योंकि ग्रहस्त कोई यग्द का अधिकार प्रात तो पत्नी हमारी हमें यग्द का अधिकारी बनाती है भगवान राम की भी पत्नी नहीं थी तो यग्द के वो अधिकारी नहीं थे तब सौने की सीता बनाकर बगल में बिठाना पड़ा हाँ या ना तो पत्नी हमें कौन सा अधिकार दिलाती है जोर से यग का अधिकार दिलाती है इसलिए जब पती और पत्नी बगल में बैठते हैं एक साज बैठते हैं तब वो यग के अधिकारी होते हैं ना पुरुष अकेले आहुती दे सकता और ना इस्त्री अकेले आहुती दे सकती यद कोई दे रहा है, तो वो मन माना है। यदि आप ग्रहस्थ में हैं, तो आपकी पतनी को आपके बगल में बिठाना जरूरी है। पती-पतनी, दौनों बैठकर ही कथा-ित्यादी, सुने, कोई भी पूजा हो, पंडिजी घर में कराते हैं, तो गाठ जोड कर करते हैं। क्या होता है गठ जोडा होता गठ बंधन होता मतलब जोडी से यदि पतनी अब पती नहीं है किसी का या पतनी नहीं है तो फिर तुम अधिकारी नहीं हुए उस पूजा के फिर तुम अपने बेटा और बहू को बिठाओ इसलिए कहता हूँ जब तक पती पतनी तुमारी करेंगे बुढ़ापे तक एक भी चला गया तो तुम बंचित रहोगे इसलिए पत्नी हमारी हमें किसका धिकार देती है तो भगवान की प्राप्ती में यग के विधान में हमारी पत्नी हमारी सहयोगी है इसलिए विवाह किया जाता था पहले के रिसी मुनी विवाह करते थे ताकि हमें वसिष्ठ जी को विवाह करने की क्या जरूरत थी लेकन उन्होंने मातारुंधदी से विवाह किया क्योंकि यग में हमें प्रवेस ही नहीं मिलेगा बिना ग्रहस्थी के इसलिए पहले के रिसी मुनीवी विवाह करते थे और जो विवाह नहीं करते थे वो उन्हें यग्गों से दूर रहते थे वो उस प्रकारे के यग्ग नहीं करते थे इसलिए विवाह अब आप कहेंगे महराजी वंस अरे वंस तो चलेगा साधी विवाह करोगे तो बच्चे तो होंगे अच्छा एक वाद बताओ जब किसान खेत में गैहूं बोता है तो उसे फ्री में एक चीज मिलती है बताओ क्या जब किसान खेत में गैहूं बोता है आपके यहाँ पर गैहूं की फजल होती है होती है नहीं होती चावल होता होगा चावल होता है ना चलो चावल से बात करते हैं जब चावल बोए जाते हैं तो चावल बोने के बाद किसान को एक चीज फ्री में मिलती है बताओ क्या क्या गैहू बोने वाले किसान को फ्री में एक चीज मिलती है वो गैहूं का भूसा भूस वो चावल बोने के बाद वो प्यार मिलता है फ्री में मिलता उसके लिए किसान को प्रयास जदा नहीं करना पड़ता जैसे किसान खेत में गैहूं बोया है तो गैहूं के बदले गैहूं तो मिलेगी पर उसे भूसा फ्री में मिलता है उसी तरह जब आप ग्रहस्थी में जाओगे तो उद्देश है ग्रहस्थ में जाने का कि भगवान को प्राप्त करके लोटना है भगवान को पाने के लिए लेकन भूसा फ्री में मिलता है भगवान को प्राप्त करने के उद्देश से जब ग्रहस्त में प्रवेश करोगे तो बेटा बेटी पद प्रतिष्ठा पैसा भूसे की तरह ये तो मिलना ही मिलना है ये जाएगा कहां कि सानने खेत में ग्याहूं बोई है तो ग्याहूं तो मिलेगा ही मिलेगा भूसा फिरी में मिलेगा तो तुम्हें भगवान तो मिलेंगे यदि तुम नेक रास्ते पर चल रहे हो तो और बच्चे तो फिरी में मिलेंगे बेटा बेटी तो होंगे जाएंगे का उद्देश बेटा बेटी को पाना नहीं है मीरावाई के बेटा नहीं था था तो नाम बताओ मीरावाई के बेटा था भगवान की भक्ती स्रेष्ठ है बेटा बेटी और भक्ती में भक्ती स्रेष्ठ है इसलिए भगवान को मूल में रख करके ग्रहस्थ में जाना चाहिए पहले के लोग जब विवाह करते थे न तो पहले घर में सत्तनारण भगवान की कछा होती थी पूजा पाथ से अपने ग्रहस्थी को शुरू करते थे आजकल तो साधी हुई तुरंद भाग जाते हैं हनीमून मनाने के लिए तुरंद कोई पूजया पाठनी कोई विधान नहीं मतलब आज के बच्चों का उद्देश विवाह का भगवान उसे कोई लेना दे वो केवल भोग विलास के लिए विवाह करते हैं आजकल जो उद्देश है लोगों का वो केवल भोग विलास की पूर्ती के लिए लोग विवाह करते हैं इसलिए भोगी विलासी वच्चे पैदा हो रहे हैं पहले भगवान को प्राप्त करने के उद्देश विवाह होते थे तो घर में ध्रुब और प्रहलाद जैसी संतान हुआ करती थी स्वामी विवेक अनंद और जासी की रानी जैसी बेटियां हुआ करती थी मीरावाई जैसी बेटियां पैदा हुआ करती थी भगवत भगवत आजकल का उद्देश गलत है तो चलू बताओ विवाह क्यों किया ज़ा आप लोगोंने आप लोगों के विवाह का उद्देश क्या है भगवत प्राप्ती हमारी पतनी और हमारा पती दौना लोग बैठो भगवान के मंदिर में को कीर्टन करो कीर्टन करो पती पतनी सहयोगी है कीर्टन में भगवान के चिंतन में खूब कीर्टन करो पती पतनी मिलकर दादा दादी मिलकर बेटा बेटी मिलकर और भगवान की खूब भक्ती करो जिस मैंने यहां यह तो देखा आज सवेरे सवेरे यहां प्रभात फेरी लग रही थी जहां हम रुके हुए हैं रोज लगती हैं कि आज ही लगी थी रोज लगती हैं यह अच्छी बाच है कि हैदरावाद की पावंधरा पर यहां के लोग रोज प्रभात फेरी निकालते हैं और मैंने कुछ घरों से भी मैंने कीरतन की आवाज आज सवेरे सवेरे सुनी जहां हम रुके हुए हैं वहां के बगल के घरों में कहीं कहीं से सवेरे हमें कीरतन की आवाज सुनाई पड़ी इसका मतलब हमें ठीक समझ में आया कि यहां के लोग पूर्ण रूप से भगवत भगत हैं यहां कोई कमी नहीं बस थोड़ा जो कमी है उसे और पूरा कीजिए और दौना पती पतनी मिलकर घर में आधा गंटा कीरतन कीजिए कलियोग केवल नाम अधारा सुमरी नर उतर ही पारा इस कलियोग में केवल भगवान का नाम ही है और काम करो नाम जबते रहो काम करते रहो मन से गोविंद गोपाल गाते रहो तो खूब भगवान का नाम जबो और बेटा बेटी देदे भगवान तो रखो लेकन उदास ना हुआ करो कि बेटा नहीं है तो रोने लग गए, बेटा नहीं है तो परिशान होने लग गए, नहीं है तो कोई बाती है, जैसे भगवान की एक्षा, ठाकुर जी जैसे भूलों में रखें चाहे, हम भगवान के हो जाएं चाहे भगवान जैसे रखें, हाँ मेरी मा, तेरे भूलों से भ नमक रोटी खाओ पर भगवान को ना भूलो एक वार मेरे संग बोलो हे नात मैं आपको कभी भूलू नहीं हे स्रीमन्नारायन हे स्याम संदर हे करुणानिधान हे रगुननन मैं आपको कभी भूलू नहीं सदा भगवान का सुमरण बनाई रखिए खूब काम करिए खूब पैसा कमाईए खूब नाम कमाईए खूब इज्जत कमाईए पर सब कुछ करते हुए ये याद रखिए कि हम भगवान के हैं और भगवान हमारे हैं बस हे नाच में आपको कभी भूलू नहीं तो कितने लोग आज से ये कहेंगे हमेशा हे नाच में आपको कभी एक चीज और कहा करो एक बात और मेरे संग बोलो और रोज कहा करो हे नाच मैं जैसा हूँ मैं जैसी हूँ आपकी हूँ हे प्रभू हम जैसे हैं आपके एक वर कहो हे प्रभू हे नाच हम जैसे हैं हे नाज, हे श्री मन्नारायन, हे श्री रंगनाज भगवान, हे विहरी जी, हे राधा रमन जी, हे जगनाज जी, हे विठ्छलनाज जी, हम जैसे हैं, आपके रूज, अपने आपको समर्पित कर दीजिए, समर्पन कर दीए, सब हम आपके, बेटा दे दें, तो खुश रहो, ना दें, तो खुश रहो, बेटी दे दें, तो खुश रहो, ना दें, जैसे रखें भगवान, जैसे रखें, रामजी रहना चाहिए, और सीता राम, सीता राम कहना चाहिए अपनी जिदना करो कि भगवान हमें ये दो यदि हमने कहा कि ये चाहिए तब फिर आपने भगवान को अपना नौकर बना लिया क्योंकि नौकर से नौकर को आदेश दिया जाता है नौकर को आदेश दिया जाता है क्या मालिक को कभी आदेश दिया जाता है जोर से क्या मालिक को कभी आदेश दिया जाता है नहीं हमेशा आदेश किसे दिया जाता है नौकर को अब बताओ कि भगवान तुमारे मालिक है या नौकर है जोर से यदि मालिक है तो आदेश मत दीजिएगा जो आप दे रहे हैं मैं आपकी देनगी में खुश हूँ जो आप चाहें आप चाहें महलों में रखें चाहें जोपड़ी में रखें हम आपको 56 भोख खवाएं अनमक रोटी हम कभी ना कहो ये बगवान आप ये चाहिए ना हे नाच जो दिया है क्यों वही कम है इसलिए सदा हे नाच मैं आगको कभी भूलू नहीं तो भगवान हमारे मालिक हैं कौन है हमारे मालिक हैं तो मालिक से कभी कहना नहीं है आग्या देना नहीं है आदेस देना नहीं है जो मालिक आदेस दे रहे हैं उसे में खुश रहेंगा। समझ में आ रही है मेरी मां। भासा समझ में आती है हमारी। श्री आत्मदेव जी महराज घर से निकल गए। और उन्होंने जंगल में एक संत को देखा। संत ने कहा कथम रोध असी विप्रत्वम काते चिंता बली असी। बदत्वम सत्वरम महियं स्वस्थ दुखष शिकारणम बताओ। आप दुखी क्यों है। आत्मदेव जी ने कहा महराज मेरा बेटा नहीं है। संत जी जोर से हां से बेटे के लिए रोता है। अरे बेटा तो जरूरत ही नहीं है बेटे की। क्या करेगा। एक आदमी रो रहा जा महराज जी बेटा नहीं है। मैंने कहा क्यों बेटे के लिए रो रहा है। जितने आशू लोग बेटों के लिए बहाते हैं। इतने आशू भगवान के लिए बहाते तो भगवान मिल जाते है। लोगों को बेटों की जरूरत दिखाई पड़ती है भगवान की जरूरत दिखाई नहीं पड़ती कितनी बड़ी बिडम्मना बेटे को पाना सब चाहते हैं भगवान को पाना कोई नहीं चाहता भगवान से भी लोग बेटा मांगते हैं अरे भगवान से भगवान को मांग लो है प्रभू हम आप से आपको मांग रहे हैं आप से क्या ये बेटा बेटी मांग है भगवान मिल जाएं तो फिर क्या चाहिए इसलिए भगवान से ये बियर्थ की चीज़ है ना मांगो संत जी से आत्मदेव जी ने कहा बेटा संत जी ने समझाया नहीं माने फल दे दिया ये फल खिलाना पत्नी को पत्नी को दिया धुंदली ने फल खाया नहीं गाय को फल खिला दिया और बहन का बेटा खरीद लिया गाय को फल खिलाया तो गाय को बच्चा हुआ नाम रखा गौकर्ण और धुंदली ने बहन का बेटा खरीद लिया नाम रखा धुंदकारी धुंदकारी वड़ा दुश्ट एक दिन तो अपने माता पिता को उसने खुम मारा गौकर्ण जी आत्मदेव जी को मारा चल पैसे निकल आत्मदेव जी रोए भगवान पेटा पैसा कहा है तो उने सब जुआ में उड़ा दिया जब बेटा नहीं था तो भी आत्मदेव जी रोए और अब बेटा मिल गया तो भी आत्मदेव जी रोए जिसके जीवन में रोणा है न वो रोएगा भाग्य में रोणा है तो रोणा पड़ेगा आत्मदेव जी बहुत रोए की बेटे ने मारा जब बेटा नहीं था तो भी रोए बेटा मिला तो दुष्ट मिला इसलिए रोए इसलिए जब आत्मदेव जी रो रहे थे तब गौकरण जी उन्हें समझा रहे थी गौकरण जी ने कहा पिता जी क्यों रो रहे हैं आप कह रहे हैं कि मेरा बेटा कोई किसी का बेटा नहीं है कोई किसी का नहीं है अच्छा ये बताओ क्या ये बेटा आपका है क्या ये बेटी आपकी है अच्छा बताओ इस संसार में आपका क्या है मैया ओ मेरी प्यारी मा आपका क्या है संसार में क्या बेटा आपका है बेटी आपकी है पती आपका है पतनी आपकी नहीं, फिर किसके हैं ये, बताओ किसके हैं, ये सब, ये सब किसके हैं, अच्छा बेटा बेटी छोड़ो मेरी माँ, बताओ ये शरीर, ये जो शरीर है, ये शरीर आपका है, हाँ, ये जिन्दगी एक किराए का घर है, ये शरीर भी आपका नहीं है, आप किराए के मकान में रहते, कितने लोग किराएदार है, आप मैंसे कितने लोग किराएदार है, जो हाँ, जो किराएदार है, वो हाँ उठाएँ, आप किराएदार नहीं है, अरे ये शरीर इश्वर ने किराए का दिया है, ये जिन्दगी एक किराए का घर है, एक ना एक दिन बदलना पड़ेगा, मौत जब तुम को आवाज देगी, धर से बाहर निकलना पड़ेगा, तो कितने लोग किराएदार हैं, सोचो कि ये शरीर भी अपना नहीं है, है, ये शरीर भी आपको यहीं छोड़के जाना पड़ेगा, जब ये शरीर अपना ना हो सका, तो इस सरीर से सम्मंध रखने वाले लोग भल अपने कैसे होंगे, अग्यान में जीते रहे सारी जिंदिगी, कि ये मेरा, ये मेरा, कौन किसका बना बता, ये हाच भी आपका नहीं है, बुढ़ापे में काम करना छोड़ देता है, कमर घुटने सब छोड़ देते हैं, आँखों में दिखना कम पड़ गया, कानों ने सुनना कम कर दिया, मतलब धीरे धीरे आपका सरीर आपका साथ छोड़ रहा है, जब आपका सरीर आपका साथ छ एक ना एक दिन बदलना पड़ेगा दोनों हाद उठालो मौत जब तुमको आवाज देगी घर से बाहर निकलना पड़ेगा दोनों हाद उठाके मस्ती के संग जिन्दगी एक किराए का घर है जिन्दगी एक किराए का घर है एक ना एक दिन बदलना पड़ेगा मौत जब तुमको आवाज देगी मौत जब तुमको आवाज देगी घर से बाहर निकलना पड़ेगा पड़ेगा घर से बाहर निकलना पड़ेगा मौत जब तुमको आवाज जब तुमको आवाज देगा खासमिती काहर इंसान है पाद मरने की होना यहीओ खासमिती अहरे इंसान है पाद मरने की होदा यहीओ खासमित्ती का हर इंसान है बाद मरने के होना यही है खासमित्ती का हर इंसान है बाद मरने के होना यही है खासमित्ती का हर इंसान है बाद मरने के होना यही है या जमी पर तुरा बत बनेगी या चिताओं में जलना पड़ेगा हड़ेगा या चिताओं में जलना पड़ेगा हरीवाओ रात के बाद होता सवेरा देखना हो अगर दिन सुनेरा रात के बाद होता सवेरा देखना हो अगर दिन सुनेरा रात के बाद होता सवेरा देखना हो अगर दिन सुनेरा रात के बाद होता सवेरा देखना हो अगर दिन सुनेरा रात के बाद होता सवेरा तेजे ना हो अगर दिल सुने है गाद पैर भूलों में रखने से तहले तुम को काटों में चलना पढ़ेगा पढ़ेगा तुपता हों चलता हुआ जिंदगी एक किराय का खर है, जिन्दगी एक किराय का खर है आई के दिन वदल आड़ेगा पड़ेगा लिपे गिरो वदल आड़ेगा मौत सब को आनी है कौन इससे जूटा है तू बना नहीं होगा ये खयाल जूटा है सास तूटते ही सब रिस्ते तूट जाएंगे आप मा बेहन भी भी बच्चे जूट जाएंगे बच्च जूट जाएंगे आज समझे कलियों का हाथ मा तेरे आयाएंगे और गफलत की इंगर सोने मा ये खौखाएंगा तूटता सूरज धीरे धीरे धाल जाएगा धर जाएगा धर जाएगा तूटता सूरज धीरे धीरे धाल जाएगा जिंदगी एक किराए का घर है जिंदगी एक किराए का घर है इतना इतने पदल आपिरा मणिका एक किरा घर है शिरित बजल लिवाद जाएगा तूटत जाएगा तूटत जाएगा अरद जाएगा मौत सब को आनी है, कौन इससे छूटा है, दूफना नहीं होगा, ये खयाल जूटा है स्वास तूटते ही, सब रिस्ते तूट जाएगे, बाप, मा, बेहन, भी, भी, बच्चे छूट जाएगे तू यहां मुसाफिर है, ये सराय फानी है, चार रोज की महमा तेरी जिंदगानी है ये जिन्दगी एक किराए का घर है, एक ना एक दिन बदलना पड़ेगा ए मन मुसाफिर निकलना पड़ेगा, काया कुटी घर खाली करना पड़ेगा तो ये जीवन कैसा है मेरी माँ, किराए का किराए का जीवन है, आजम देवजी पर बढ़त धुन्दकारी ने अत्याचारि किया धुन्दकारी ने अपने माँ, अपने पिता को मारा हाँ तुठाय अपनी माँ पर, अपने पिता पर, तब गौकरन जी ने समझाया देहे स्थिमान सरुधरे भिमतिम्त्य जत्वम जाया, सुतादे सुसदाम मदाम बिमन जी पिता जी, मत रोईए, ये संसार है पिता जी, आपके बेटे ने आपको प्रताडित किया ये मान गए कि ये मेरा बेटा ही आपने गलती कर दी पिता जी गौकरन जी ने जब समझाया, आत्म देव जी को बड़ा अच्छा लगा भगतो जब बेटा अपनी पिता पर हाँट उठाता है, जब बेटा अपनी माँट पर हाँट उठाता है आत्म देव जी को मारा तो आत्म देव जी घर से निकल गए उन्होंने तो कल्यान कर लिया पर धुन्द ली को जब धुन्द कारी ने मारा तो वेचारी कुए में कूद कर धुन्द ली ने आत्म हत्या कर लिया अच्छा बताओ मैया ओ मेरी प्यारी मा यह बताओ सबसे बड़ा दुख क्या है आप लोग बताओ सब लो इस संसार का सबसे बड़ा चलो आप ग्रहस्थी हो ना बताओ ग्रहस्थ को सबसे बड़ा दुख कब होता है ग्रहस्थ जीवन में कब सबसे बड़ा दुख होता है ग्रहस्थ के जीवन में दो बार समसे बड़ा दुख होता है हर मा, हर बाप दो बार रोता है हर इस्त्री, हर पुरुष माबाप केवल दो बार रोते है आपको बता है वो दो बार कप-कप मै या मुवाल चला लो मेरी मा अभी ये कथा, आपके संस्कार टीवी पर भी आप देख सकते हैं और आप अपने मुवाईल पर भी कथा, यदि मुवाईल को कथा के लिए यूज़ करते हैं तब तो सही, आप अपने मुवाईल पर यूटूब पर अनिरुद्धा चारे टाइप करो तो इस परकार चैनल खुलके आएगा चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आज यूटूब पर पूरी दुनिया का सबसे बड़ा परिवार है एक करोड़ अठारह लाख लोग जुड़े हैं इस परिवार से कितने लोग जुड़े हैं? एक करोड़ अठारह लाख लोगों का यूटूब पर परिवार है आप भी चैनल को सब्सक्राइब करके और जुड़े और कच्छा अच्छी लगे तो औरों को भी शेयर करें ताकि औरों का भी ज्यान बढ़े और अभी सात वजे से सात वजे से प्रशनोत्री होगी आप अपने मोवाइल पर ये प्रशनोत्री देख सकते हैं जो प्रशन कूछना चाहें आध्यात्म जगत से जुड़ा हुआ जो हमसे बनेगा आपकी सेवा करेंगे तो आप भी प्रशनोत्री में जुड़ें घर बैठे यूट्यूब पर या यहां हैदराबाद वाले भक्त तो यहीं जुड़ सकते हैं यहीं सात वजे से होगी और कल सुवह दस वजे जिन्हें मिलना है तो अभी सात वजे से आठ वजे तक प्रशनोत्री के दौरान मिलेंगे और सुवह दस वजे से ग्यारा वजे भी रोज हम आपसे यहीं पर मिलेंगे और आगे के कारिक्रम आपको बताएंगे तो जिनको मिलना है यहीं पर सुवह दस से ग्यारा या सुबह साथ से आठ यहीं पर रोज और कछा तो है ही आपको रोज साथ दिन के लिए अब मुझे मैंने यह पूछा कि बताओ कि ग्रहस्थ मैं माता पिता दो बार रोते हैं कब-कब हर माबाब दो बार रोते हैं कब-कब भगवान करें आप कभी न रोएं लेकिन पहली बार माबाब रोते हैं जब जब बेटी विदा होती है और दूसरा बेटी जब घर छोड़े तब और बेटा मुख मोड़े तब दो बार जब बेटी घर से विदा होकर जाती है तो माबाब रोते हैं वो पहला रोना है और जब बेटा अपने बाप से और अपनी मा से कहे कि तुमने हमारे लिए किया ही क्या है जब ये शब्द कह दे तो फिर माबाब जो रोते हैं न अब बच्चे को यही तो नहीं बता सकते के मैंने तेरे लिए क्या किया एक मा कभी नहीं बता सकती अपनी ओलाद को कि तुमने हमारे लिए किया ही क्या है हम ज़्यादा समझदार हैं तुम से आजकल के बच्ची अपने मावाब को समझदार नहीं मानते कुछ बच्चों की हम बात कर रहे हैं सबकी ने आजकल कुछ बच्ची अपनी माव को घर से निकाल देते हैं तुमारे पास क्या है कुछ तु बचा नहीं ना तुमारे पास कोई जमीन जायजायच है ना कोई सौना चांदी है ना रुपिया पैसा है तो अब तुम हमारे किस काम के ऐसा कहकर बेटा अपने मा को घर से निकाल देता है यह कहकर कि अब तुमारे पास बचा ही क्या है आप हैदराबाद वाले भक्तो छेतर वाले भक्तो कभी वरंदा बनाईएगा वरंदावन में गौरी गोपाल आश्रम है गौरी गोपाल वरधा आश्रम है जहां पर 265 माताएं अभी बरतमान में हैं वो वरधमाई जिनको बेट वरंदावन में ये दास हम स्वयम माताओं के चर्ण दवाकर माउं की सेवा करते हैं जैसी बनती है आप मैसे कितने लोग ऐसे हैं जो कभी वरंदावना के वरधमाई का दर्शन किया है ये देखो कुछ लोगों ने हाथ उठाए हमारी मैया जीवी गई है और भाया जीवी जाकर वहां पर उन्होंने देखा है ब्रंदावन में 265 वरधमाई रहती हैं जो बेटे घर से निकाल देते हैं माउं को सेवा नहीं करते हैं ऐसी वरधमाउं की सेवा वहां पर होती है ये दास अनिरुत स्वयम करता है इसलिए आज कल की लोगों की इंसानियत मरती चली जा दीजिएगा आप लोग अपनी इंसानियत बचा के रखिएगा और आप इन वरधमाउं की सेवा अपनी अपनी माउं की सेवा कीजिएगा और यदि इश्वर ने लायक बनाया है तो वरंदावन में अभी 265 माताएं तो हैं पर एक हजार माताओं के रहने के लिए अभी एक आश्रम का निर्मान हो रहा है जिस पर एक हजार माताओं रह सकती हैं क्योंकि रोज कोई ना कोई माँ आती हैं अब जगह बची नहीं है तो अब ये बड़ा आश्रम बनाना आवश्यक था जहां एक हजार माताओं के रहने की छमता इस आश्रम में रहेगी तो आप भी एक कमरा बनवा कर अपनी और से व्रद्धमाओं को समर्पित कर सकते हैं आप भी एक कमरे का सहयोग एक कमरे की छट का सहयोग के आपकी छाओं में व्रद्धमाताई रहें और आप भी एक मा को गोद लेकर जीवन भर रोटी देने का संकल्प कर सकते हैं प्रियभक्तो व्रंदाव व्रंदावन में दूसरी सेवा चलती है गौरी गोपाल भगवान की रसोई हज्जारों साधु संत अन्यचेत्र लेते हैं अन्यदान होता है व्रंदावन में गौरी गोपाल अन्यचेत्र के नाम से सेवा होती है जहां कोई भी आजाए कितने भी साधु संत आए नित्य भोज प्रशादी संतों को बांटी जाती हैं। पतनी के नाम से अन्यदान करें, ये पुरुशोत्त माह चल रहा है, इस माह में दान जरूर करें, पुन्य जरूर करें, साथ ही वरंदावन में एक रसोई चल रही है, जिसे गौरी गोपाल जी की रसोई कहते हैं, भई आपको बताऊं, तीस हजार लोग रोज प्रशाद पात अभी भी चल रही है, ब्रंदावन धाम है ना, कोई भी आए, कभी भी आए, कितने भी लोग आए, सवेरे आठ वजे से लेके रात तरी के दस वजे तक ग्यारा वजे तक रसोई चलती है, और रात को दो वजे भी कोई आ जाए, तो से पेट पर भोजन मिलता है रसोई में, बारों महिने की सेवा है ये, अखंड सेवा है, तो ये पुरुशोत्तम माह में आप लोग भी एक दिन की रसोई सेवा अपनी ओर से बटवा कर अन्यदान कीजिएगा, बाहर कार्याले लगे हैं, नाम लिखा कर अपनी रसीद जरूर प्राप्त करें, और व्रंदावन में एक गौरी गोपाल गुरु कुल तैयार हुआ है, अभी काम चल ही रहा है, पर अभी सो बच्चे हैं, जो बच्चे वेद व्याकरण और वो भारती सिक्षा प्राप्त कर रहे हैं, जो गुरु कुलों में पहले प्राप्त कराई जाती थी, नहेशुलक बच्चों का रहना, खाना, पढ़ाई, लिखाई, सब नहेशुलक, सो बिद्यार्थी सुवर्ष हैं, अगले वर्ष पांच सो बच्चों के लिए तैयार हो जाएगा, अभी सो बच्चे पढ़ रहे हैं, गौरी गोपाल गुरु कुल में, आप कभी आओ, अपनी आँखों से देखो, गुरु क स्था करें, आप एक गाय को गोद लेकर की गौ सेवा करें, जिस लाग की इश्वर ने आपको बनाया, आप इन गायों की सेवा से जुड़ें, गोपाल भगवान की जय, धंदकारी ने मा को मारा, मा कुए में कोद कर आत्मात्या करती हैं, धंदकारी, पांच वैश्याओं क संग रहने लगा, पांचों ने गला दवा कर, जलते अंगार मों में डाले, धंदकारी मरा, प्रेत बन गया, तब गौकरन जी ने धंदकारी के गल्यान आर्च, प्रेत योनी से मुक्ती के लिए उसे भागवत श्रुवन कराई, और साथ दिन की भागवत श्रुवन करते ही धंदकारी प्रेत योनी से मुक्त हुआ, जो भागवत श्रुवन करता है, वो हर प्रकार से मुक्ती प्राक्त कर लेता है, धंदकारी मुक्त हुआ, दूसरी बार गौकरन जी ने भागवत जी सुनाई, सब जीव मात्र का सदगती हुई, गौकरन जी को भगवान ने हिर्द को गए जन्माध्यस्यतोन्वयादितर्तस चार्थे स्वभिज्यास्वरात् तेने व्रह्महर्दाय आधिकवय मुहियंतियत्सुरया ते जो वारी मृदाम यथाविनिमयो यत्रत्रि सरगो मृषा धामना स्वेन सदा निरस्त कोहकं सत्यं परमधी महिं जो सत्य स्वरूप परमात्मा है जो जन्मसरष्टी उत्पन्य पारण करने वाले हैं से भगवान को हम बार बार नमस्कार करते हैं राजा परिक्षित को साथ दिन में मरना था जिसे साथ दिन में मरना हो उसे क्या करना चाहिए शुकते भगवान से हाथ जोड़कर शुकताल में राजा परिक्षित ने पूछा जब साथ दिन में मरने का शुराप लगा शुकते भगवान ने कहा भगवत चिंतन करना चाहि झाल झाल को तो कि ए?